आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक एलोपैथिक सिरप के बारे में, जो कि है सिरप पेडिक्लोरिल या फिर पेडिक्लोरिल ओरल सॉल्यूशन। तो ये क्या है, इसमें कंटेंट क्या रहता है, इसको कौन-कौन सी कंडीशंस में यूज़ किया जाता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, कैसे इसको देना है, इसका मूल्य कितना है और इसकी अवेलेबिलिटी कहाँ कहाँ है, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। तो देखिए, जो पेडिक्लोरिल ओरल सॉल्यूशन है बेसिकली शॉर्ट टर्म के लिए treatment में यूज़ किया जाता है इंसोम्निया की कंडीशन में। इंसोम्निया क्या होता है, अगर बच्चों को नींद नहीं आती है रात को तो थोड़े समय के लिए इस सिरप को प्रिस्क्राइब किया जाता है। और ये जो सिरप है, अगर बच्चों को कहीं बहुत ज़्यादा दर्द होता है या फिर उनको बहुत ज़्यादा बेचैनी घबराहट रहता है या फिर बच्चों का कुछ मेडिकल प्रोसीजर होने वाला है तो उससे पहले उनको दिया जाता है ताकि वो सो जाएं और उसके बाद वो मेडिकल प्रोसीजर आसानी से हो सके। तो अब हम बात करेंगे इस सिरप में जो है मेन इसका कंटेंट क्या होता है। तो इसमें होता है ट्राइक्लोफोस 500 mg होता है, 5 ml में 500 mg का ट्राइक्लोफोस कंटेंट रहता है। और इस सिरप को मैन्युफैक्चर करती है डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरी। और इसको हम कैसे रख सकते हैं, 30 डिग्री के अंदर अंदर इसको स्टोर करके हमको रखना होता है, मतलब सामान्य हम अपने घर पर रख सकते हैं, फ्रिज वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके यूज़ क्या क्या हैं, तो ये बच्चों को अगर नींद नहीं आती है तो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं या फिर कोई भी मेडिकल प्रोसीजर से पहले इसको दिया जाता है ताकि बच्चे सो जाएँ। अब मैं बात करने वाला हूँ इसको लेने के बाद क्या-क्या साइड effects आते हैं बच्चों में। तो देखिए, उनको उल्टी आने जैसा लगता है या फिर उल्टी आ जाती है और ड्राउजीनेस बहुत ज़्यादा हो जाता है, मतलब एकदम सर पे कुछ घुंग सा चढ़ जाता है, एकदम नींद जैसी कंडीशन हो जाती है उनकी, बहुत ज़्यादा नींद आने लग जाती है और बहुत ज़्यादा देर तक सो जाते हैं बच्चे लोग। और कभी-कभी इम्पेयर्ड कोऑर्डिनेशन हो जाता है, मतलब हाथ पांव जो है बराबर मूवमेंट नहीं करते हैं क्योंकि आप बेहोशी कंडीशन में रहते हैं तो एकदम से आप उठने के बाद आपको हाथ पांव जो है एकदम से मूवमेंट बराबर नहीं रहता है आपकी बॉडी का कोऑर्डिनेशन। अब मैं बात करने वाला हूँ डोसेज के बारे में, मतलब किस डोसेज के हिसाब से डॉक्टर ये सिरप बच्चों को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो देखिए, जो नॉर्मल कंडीशंस रहती है, जैसे नींद नहीं आ रही है, तो ऐसी कंडीशन में इसको 30 से 50 mg पर केजी, आपका बॉडी वेट जितना है तो पर केजी के हिसाब से 30 से 50 mg को वो लोग डोसेज कैलकुलेट करके डॉक्टर आपको देते हैं और दिन में एक बार लेने को बोलते हैं। अगर आप कोई मेडिकल प्रोसीजर कराने वाला है आपका बच्चा तो उस कंडीशन में 100 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से भी कैलकुलेट करके दिया जाता है कोई मेडिकल प्रोसीजर से पहले। अब हम बात करने वाले हैं इसका mrp कितना होने वाला है। तो ये आपको एक सौ बीस रुपये में 30 ml का सिरप आपको पड़ जाएगा। अब बात करते हैं अवेलेबिलिटी, कहाँ से आपको ये सिरप मिल जाएगा। तो डॉक्टर्स का आपके पास प्रिस्क्रिप्शन है तो आपको ये आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर या फिर फार्मेसी से आसानी से मिल जाएगा।
तो आशा करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई है। अगर आप आगे भी इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाइए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जैसा कि मैं हर बार बोलता हूँ, कोई भी मेडिसिन डॉक्टर से कंसल्ट किए बगैर आपको नहीं लेनी है। मेडिसिन हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी है। आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आशा करता हूँ आपको इस सिरप से जो भी माहिती दी गई है सब अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।